चले, स्टार्ट करते हैं, पार्ट नमबर 3 तो यहां भी हमें वही ध्यान रखना है कि अगर माइनस का साइन है तो माइनस का साइन जरूर कैरी करना है फार्मूला क्या कहता है, अगर हमारे पास a plus b plus c whole के उपर square है, तो हमें कैसे खोलना होगा a square plus b square plus 2ab c square नहीं लिखा, c c square plus 2ab plus 2bc and plus 2ca यह हमारा फार्मूला है, let me change the marker once So, अब हमारे लिए a क्या हो जाएगा? a हो जाएगा minus 2x तो ये हो गया minus 2x and whole square again and again a का square करना है तो ध्यान से हमें minus 2x पूरे क्यूपर square लगाना है plus b square का मतलब बहुआ 3y और इस पूरे क्यूपर square plus c square यानिके हमें करना पड़ेगा 2z, पूरे क्यूपर square 2z and a और बस यही छोटी से एक mistake है जिसके बज़े से हमारा पूरा question गलत हो जाते है हम भूल जाते हैं कि यह जो square लगेगा यह पूरे c क्यूपर लगेगा c के content में जितना भी हमारे पास है वो पूरा का पूरा square हो जाएगा plus 2ab का मतलब हुआ 2 को किसके से multiply करना है a, a है हमारा minus 2x right and b कितना 3y है तो हम इसे bracket में separate separate लिख रहें just over every confusion फिर हमें plus का sign लगाना है 2bc करना है तो हमने यहां लिखा 2, b and c we have 3y and 2z तो हमने यहां लिख दिया 3y and 2z इनको multiply करना है next 2ca वो भी plus के sign के साथ 2 लगाया c कितना है? 2z है तो हमने यहां लिखा 2z और a यानिके पूरा का पूरा minus 2x right अब हम बस इसको simplify करेंगे we are done यहां equal का sign update कर देते है that should be necessary अब देखे minus 2x के square का मतलब हुआ minus 2 का भी square जिसका मतलब हुआ 4 और x का भी square यानि x square यहां में ऐसी लिखना है 3y का square यानि कि 3 का square खोला तो यह हो गया 9 और y का square तो y square रा right अब इसे कैसे करें? plus 2 का भी square और z का भी square right हमने यहां लिखा 4z square और यह वाला कैसे solve होगा? फिर से समझते इसको solve करना सबसे पहले हम sign लगा देते हैं कि भी देखे minus और plus जब यह multiply होंगे तो sign आएगा minus का पहले sign ज़रू convert कर दिया करिए उसके बाद हम जितने में इनके coefficient है उनको multiply कर लेंगे 2, 2 जा 4 4, 3 जा 12 12 हो गया x और y भी multiply होंगे तो इनका product तो ऐसी लिखा जाएगा x, y की form में यह product हमने यहां पर mention कर दिया अब plus के बाद यह जो 3 और terms है इनका भी product होगा और कैसे अब product होगा क्योंकि यहां पर कोई minus का sign नहीं है तो plus ही रखेंगे हम 2, 3 और 2 यह तीनों multiply होंगे यानिके 2, 3 जा 6 6, 2 जा 12 तो यह हो गया 12 अब किसको multiplication रह गया सिर्फ y और z का product रह गया यह भी update कर देते हैं y, z अब रह जाती है हमारी यह तीन terms राइट अब डिस इस दा लास थिंग तो इसको multiply करने के लिए पहले हम sign update कर देंगे यह minus का sign नजर आ रहा है न और बाहर plus का sign है तो उसका मतलब हमारा पूरा content negative रहेगा और अब किस-को multiply करें पहले हम इनके coefficient multiply कर देते है 2, 2's are 4 4, 2's are 8 यह हो गया 8 Z और X के लिए हम लिखेंगे कुछ इस तरह ऐसे ZX तो ऐसे हमें इन सब को multiply करने का जो तरीका है न वो धियान रखना है बाकि और कुछ नहीं है यह सब आपने किया हुए बच्छा 8 में हमने सारी multiplication सीखी है ऐसे बहुत सारी questions की है सिर्फ इतना सा है कि हमने यहाँ पर identity सीखी है और identity के through हम multiply कर रहे है इवन आपने जब 8 में किये यह सारी questions तो वहाँ पर भी कुछ identities थी जो हमने की है chapter 9 के अंदर है तो अब यहाँ पर जब आप इन questions को परफॉर्म करेंगे तो एक-एक step याद रखिए सब कुछ easy है this has never been you know very difficult कुछ difficult नहीं होने वाला है note कीजे